नमस्कार आप देख रहे हैं तो जंता लाइव मैं हूँ आपके साथ नलिनी और मैं मौजूद हूँ दिल्ली के जंतर मंतर श्रिलंका में एक और लगातर जो है आर्थिक संकट बना हुआ है और उसी आर्थिक संकट के लेकर सॉलिडिट्री दिखाने ये कुछ लोग आज यहां प्रोटेस कर रहे हैं का कहना है कि इस तरीके से रातो रात किसी देश की आर्थिक स्थिति इतनी बेकार हो जाए कि वहां की जंसंग खाने तक को मर जाए ये कितना गलत है वहां की गवर्मेंट इस तरीके से पीछा नहीं जड़ा सकती वहां का जो प्रेसिडेंट है उसके लिए नारे बाजी लगातार करते नजर आ रहे हैं मज़े की बात है कि वही प्रेसिडेंट है जो तमिलीज के साथ मिलकर तमिल लोगों के साथ मिलकर मुसल्मानों की खिलाफत करता था और अब जब वो श्रिलंका से भाग यहां दिखाने आये हैं उनकी हिंद भारत की जो सरकार है उससे क्या डिमांड है कि सरीके की राहत जो है वो श्री लंका के लोगों के लिए मांगने आए आपका शुप नाम मेरा नम मुदिता है जी आप चात्रा हैं जी अभी हाल फलाल में आप लोग यहां प्रोटेस्ट करते नजर आए हैं और सॉलिडेटरी दिखाते नजर आए हैं श्री लंकान लोगों को लेका है क्या क्या पूरी आपकी जो प्रोटेस्ट का जरिया है किस वज़ा से कर रहे हैं एक चोटा सा शौट टम में हमें बता दी आज यहां पर हम सॉलिडारिटी प्रोटेस्ट पब्लिक नीटिंग करने आए हैं हाँ पर श्रिलंकन जनता के साथ में हमने 14 जुलाई को एक प्रोटी बेसिक मांगों को लेकर अपनी बेसिक एसेंशल कमोडिटी के राइट को लेकर जीने के अधिकार को लेकर बहुत लंबे समय से स्ट्रॉगल कर रहे हैं और वहां की जो सरकार है वहां के जो लोकल और फॉरन क्यापिलिस का गट जोड़ है वो लगा तार जनता को क केवल ठगने का और केवल केवल उने लूटने का कम कर रही है और आज वहां की जो जनता का अंधोलन है उसकी जो मजबूती है वह आपने इस बात को दर्शाती है कि किस तरह आखिर आज जनता चाहें दुनिया कोई भी सिस्से में हो अगर उसको एक ख़द से ज्यादा आप शोशत करेंगे, परिशान करेंगे, उसका उत्पीडन करेंगे, तो वो जनता विद्रोग करेगी, वो जनता अपने हक के लिए बोलेगी और वो जनता केवल तक्ता पलट चाहेगी, वो वस्ता में परिवरतन चाहेगी और वो लोगों के शासन को लेकर आएगी, वो केवल लो कि श्रिलंका की जनता का जो संगर्ष है उसका एक रेजनेंस इंटरनाशनल कम्यूनिटी में भी है क्योंकि दुनिया के अलग-अलग इस्सों में सरकारें हम भारत की बात कर लें तो जो जनता है, लोकल, उसके अंदोलनों को, उसकी आवाजों को, उसके बेसिक राइट्स को लगातार अपने नीतियों के थुरू कुछलने की कोशिश कर रही है और केवल कॉर्पोरेटलि नीतियां ला रही है ऐसे में जो जनता का ये व्यापक अंदोलन है ये एक हमारे लिए मिसाल कायम करता है कि आज सरकारों को और corporate और international जो bodies हैं ज़से कि IMF जो capitalist bodies हैं उनके गठ जोड को उनकी politics को हमें समझने की ज़रूरत है कि आज सरकारें जिस तरीके की anti people नेतियां ला रही है उसके पीछे किस का हाथ है और उसको आज जनता को जड़ से उख hardening की फेकने की ज़रूरत है तो श्री-लंका की जनता के साथ हम अपनी solidarity करते हुए हम यही कहना चाहते हैं कि वहाँ पर people's assemblies बनाए जाने की ज़रूरत है अलग-अलग शहरों में अलग-अलग टाउंस में अलग-अलग villages में और जो यह पार्लेमेंट के ही अंदर उनका गठ जो President, Prime Minister, सरकार और Capitalist का चल रहा है उसको खत्म करने की ज़रूरत है ताकि असली जो ताकत जनता से किसी भी democracy को किसी भी लोकतंत्र को मिलती है वहाँ की जनता तक पहुँचे मैं जानना चाहूंगे आपका शुब नाम मेरा नाम नलीनी है जी मसे की बात है कि मेरा भी नाम नलीनी है तो नलीनी जी सबसे पहला सवाल यह श्री लंका के हालात जो अभी आर्थिक इस्तिती जो बिगडी हुई है वैसे ही हालात भारत में देखने को मिल सकते हैं ऐसा वे समय से इसी तरी की सरकारे और इसी तरी की ववस्था को लाके सुपॉर्ट कई गया गया है जिसके अंदर कुछ चंद पुंजी-पतियों के हाथ में सारे संसाधन है सब संपत्ती है सारे बागान है सारी धुकाने है और हम देखते हैं कि जो संक्या का बादी है वो इन फैक्टरियों में खेतों में खटने के लिए मजबूर होती है नियूंतम से भी बहुत कम में जीनने के Лिया मजबूर होती है और हम देखते हैं यह जो सिस्टम है पूझी वादी इसके अंदर हर थोड़े साल के अंदर इस का एक क्राइसिस तरह की एक संभावना पैदा होती है जिसके अंदर जंता आवाज उठाने के लिए मजबूर हो जाती है उसको इस तरह तक शोषद कर दिया जाता है कि जंता आवाज उठाती है आज ऐसी स्थिति श्रीलंका में पैदा हुई है हम देखते हैं कि आयम एफ है जो अंतराश्य मुद्राकोश है उसके उपर किस तरह से डिपेंडेंसी बना के छोटे देशों को और भी जादा गरीब कर दिया जाता है और इस गरीबी का जो भार है वह हम देखते हैं कि गरीब जनता ही उठाती है क्योंकि जब हमने देखा कि प्रेसिडेंट हाउस के अंद सरकारी नौकर हैं यह सब संपती खाते हैं तो इसी तरह की स्थिती भारत में भी है और केवल भारत में नहीं में कहूंगी दुनिया के तमाम देशों के अंदर आज एक आर्थिक व्यवस्ता है जिसके कारण यहीं स्थिती बनी हुई है और इसके कारण यहीं स्थिती बनती ऐसे ही जब जनता जो है दुख में होती है तो सरकार को गुहार लगाती है अपने मुखिया को गुहार लगाती है आम जन जीवन की क्या है मांग रोटी कपड़ा और मकान और अभी ना रोटी है ना कपड़ा है ना मकान है अगर कल परसों की रिपोर्ट की बात करने तो देशों में हमने देखा कि श्री लंका में कोविड लॉक्डाउन के बाद से खास कर स्थिती और भी जादा खराब होती गई इस कदर खराब हो गई कि वहां पर बड़े बड़े पावर कट देखने के मिले और यहां तक की जैसे आप कह रही हैं तब व्यवस्ता परिवर्तन का सवाल उठता है कि अगर इस व्यवस्ता के अंदर लाखों लोगों को भूका मरने के लिए ही छोड़ दिया जाएगा तो ऐसी व्यवस्ता को बदल देना चाहीं बहुत अच्छा चल रहा है जी देखिए तरहे तरहे की रिपोर्टे हम पढ़ते हैं और यहां कुछ समय पहले एक सरकारी रिपोर्ट आई थी जिसके अंदर भारत के अंदर जो गैर बराबरी है उसके ऊपर बात करी गई थी उस रिपोर्ट में आपको बता दू यह कहा गया कि जो महीने में 25,000 रुपया कमा रहा है वो 10% टॉप के अंदर है तो टॉप 10% में वो व्यक्ति है जो 25,000 कमा रहा है तो आप यह सोचेगा कि इस देश के 90 प्रतिशत लोग हैं वो कितने पैसे में जी रहे होंगे हमारे यहां नियूनतम मजदूरी अलरड़ी इतनी कम है न कोई बोले कि यहां पर सब चंगा सी तो यह हम मान निकले तयार नहीं होंगे जब भुकमरी के आकड़े भढ़ते हो हमने कोवड लॉकडाउन में और उसके बाद देखे हम देख रहे हैं बड़े-बड़े सरकारी विभागू का निजी करण हो रहा है हम देख रहे हैं शिक यह भाजपा सरकार के लिए भी कहा जा सकता है अगर कोई सरकार अपने आपको विवस्ता से हटकर दिखाना चाहती है कोई चुनावी पार्टी राजनीतिक पार्टी तो हम यह मानने के लिए तयार नहीं है क्योंकि जो अपने आपको विकल्प की तरह दिखा की भी पावर म नजार आता था लगातार जो है धार्मिक राजनीती वहां देखने को मिलती थी और वैसी राजनीती है भारत में देखने को मिलती है एकी कगार पर एकी पलड़े पर तो नहीं नजार आ रही है चीज़ें देखिए 1970 के दश्रक में हमने श्रिलंका में ये देखा कि भाषाई और धार्मिक मतों का आपस में बहुत बड़ा लड़ाई रही जगड़ा रहा civil war की यहां तक की हमने situation वहाँ पे देखी तो लंबे समय तक जो वहां की ruling elite है उन्होंने जनता को मेहनतकश वर को धरम के आधार पे भाषा के आधार पे एक दूसरे को लड़ा के खूद खूद अपने महलों में चुपके मजे किये उन्होंने सब विलास्ताब होगी और भा पे जनता कश होने के नाम पे अपनी मुलभूत जरूरतों के नाम पे साथ हाए और इस वेवस्ता के खिलाफ अपनी आवागों में आपका नाम मैया है और मैं महिला संगठन सेंटर फू स्ट्रॉग्लिंग विमन से हूँ आज आप लोग सॉलिडिटरी लेकर आए हैं श्री श्री लंका में उभर के आया है गाउं गाउं तक पहुचा है और एक ऐसा अंदोलन है जो एस्टैबलिश्ट रेप्रेजेंटेटिटिव सिस्टम को चैलेंज कर रहा है जो धांदली हुई है करप्शन हुई है पॉलिटिक्स में जो पॉलिटिकल पार्टियों का जो एक ब बहुत सारे महतवपून मांगे जो लोग वहां पे उठा रहे हैं कि किस तरीके से उनके अधिकारों को कुछला जाता है किस तरीके से उनको decision making process में कैसे उनको decision making process में include नहीं किया जाता है सिर्फ ऐसे routine election हर 5 साल कराया जाते है और उस मतदान के बाद बाद में लोगों से नह नीती आपके हित में है क्या ये कानून अच्छा है या खराब है तो लोगों को एकदम हर 5 साल बार साइडलाइन किया जाता है उनकी interest को साइडलाइन किया जाता है और ये महतवपून सवाल आज हमारे देश में भी है कि किस तरीके से आम लोगों की जिन्दगी बद से बद तंत्र नहीं है एक सवाल अचानक से श्रीलंका की जो आर्थी के स्तती है बेहत खराब हो गई क्या लगता है मूल जो वजह रही है वो क्या रही है तेखे बहुत महतवपून कारण इसके पीछे हैं एक महतवपून कारण जो श्रीलंकन मुव्मेंट भी रेस कर रहा है वो यह है कि जिस तरीके से आपके पूंजी पती डेशों ने और पूंजी पती फंडिंग एजनसी जैसे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड उनने किस तरीके से श्रीलंकन एकॉनमी को एकदम पकड में रखा हुआ है फॉरिन करण सी रिजर्व का क्राइसिस काफी समय से चल रहा ह है श्रीलंका में खासकर की कोविड के दौरान ये पिछले देड़ दो सालों में इस्तिती और गंभीर हुई है और आइम एफ या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अमरीका जैसे जो पूंजी पती फोर्सेज है वो एक रिलीफ पैकेज के नाम पर चाहते हैं कि श्रीलंकन ग पिस रहे हैं उनके वेतन कम है उनकी इंकम कम है जैसे ही ऑस्टेरिटी मेजर्स आ जाएंगे रिलीफ पैकेज के नाम पे तो जो अल्रीडी एग्जिस्टिंग सिचुएशन है कम पर्चेसिंग पार है जनता कि वो और भी कम हो जाएगी शिक्षा स्वास्था ये सारी चीज उसे अपना हाथ फेर लेगा जो ऑस्टेरिटी मेजर्स का एक बहुत ही इंपोर्टेंट केरिक्टरिस्टिक है और यहीं चीजें लंबे समय से हो रही है और इंटेंसिफ फॉर्म में होने वाली है अभी तक कल के आकड़ों के बात करें तो लगबग 80,000,000 लोग हैं जिनके पास मेडिसिन नहीं पहुच रहे हैं लंबे समय से क्योंकि लगबग जून का घर हम देखें आकरा तो जून में श्री लंकन रुपी का वैल्यू असी प्रतिशत गिर गया था तो मतलब लोगों के पास परचेसिंग पार नहीं नहीं रहा उसके ओवर सप्लाइ की दिक्कत ह है क्योंकि इस श्री लंकन गवर्मेंट में पहले से ही बहुत खराब नीते हैं अपनाई जैसे फर्टिलाइजर पर उन्होंने इंपोर्ट्स पे बैन कर दिया लास्ट यह 2021 में तो छोटे किसानों के पास फर्टिलाइजर की कमी रह गए तो आउटपुट जो अंदोलन पैदा हुआ है मार्च अप्रेल से शुरू हुआ है बहुत इंपोर्टन फॉर्मेल और आज सौ दिन आज सौवा दिन है अंदोलन का उसी को मार्क करते हुए और उसी स्पिरिट को सलूट करते हुए मतलब मुश्किलों में दिक्कतों में लोग आए हैं बहार उस को सलूट करते हुए आज यहां पर जंतर मंतर पे हम लोग आए हैं